दोस्तों जुलाई के मन्थ में Most Awaited Nothing Phone 1 ने कफी धमाल मचाया तो ऐसी में दुसरी स्मार्ट फोन कंपनी कैसे पीछे रहती तो दोस्तों इस मन्थ में भी काफी धमाल और कमाल के फोन लॉंच होने वाले है पिछली बार की तरह दोस्तों इस वीडियो में भी हम प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग बताएंगे की कौन सा फोन किस प्राइस रेंज में आने वाले है तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं अंडर 20,000 के प्राइस रेंज में कौन सा स्मार्ट फोन आने वाला है POCO M5S यह phone Redmi Note 10 का rebranded version होगा POCO M5S में हमें 6.4 इंच की Super AMOLED डिस्पले, Mediatek Helio G95 चिप सेट और 64MP का Quad Rare कैमरा और Solar MP का Selfie कैमरा 5000 में बैटरी सेटप और 33W Fast Charging के साथ August महीने में देखने को मिलेगा यह phone हमें 15,000 से कम price में देखने को मिलेगा इसी price segment में हमें Xiaomi की तरफ से Xiaomi 12 Lite देखने को मिलेगा आप इसे Xiaomi 11 Lite ने 5 grams का successor भी बोल सकते हो Xiaomi 12 Lite में हमें 6.5 इंच की AMOLED डिस्पले के साथ 120 Hz का refresh rate Qualcomm Snapdragon 778G Chipset 108 Megapixel का Triple Rare Camera और 32 Megapixel का Selfie Camera 4,300 में बैटरी और 67 Watt Fast Charging के साथ August महीने में देखने को मिलेगा यह phone हमें 20,000 से कम price में देखने को मिलेगा दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल पर न्यूँ है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं 30,000 के अंडर में आने वाले स्मार्ट फोन की दोस्तों इस प्राइश रेंज के अंडर हमें वीडियो की तरफ से वीडियो वी 25 देखने को मिलेगा जो की वीडियो वी 23 का सेक्सेसर होने वाला है वीडियो वी 23 अपने लुक और डिजाइन के वजह से लोगों के बीच में पॉप्यूलर हुआ था Vivo V25 में हमें MediaTek Dimensity 1300 का प्रोसेसर नहीं तो Qualcomm Snapdragon 778G प्रोसेसर देखने को मिल सकता है Vivo V25 में 6.6 इंच की Full HD AMOLED डिस्प्ले मिल सकती है हमें Realme की तरफ से Realme GT Neo 3T देखने को मिलेगा Realme GT Neo 3T में 6.6 इंच की Full HD AMOLED डिस्प्ले, 120 Hz रिफ्रेश रेट, 64 MP ट्रिपल रियर कैमरे जैसे फीचर मौझूद है इसमें Qualcomm Snapdragon 870 प्रोसेसर आएगा यह Phone 2 Storage variant में आएगा जिनकी कीमत 27,000 या 28,000 रूपे से स्टार्ट होगी including bank offers अब दोस्तों बात करते हैं 40,000 के अंडर में आने वाले स्मार्ट फोन की दोस्तों वीवो की तरफ से वीवो V25 का प्रो वर्जिन भी हमें August मंत में देखने को मिल सकता है वीवो V25 Pro MediaTek Dimensity 8100 Chipset के साथ आने वाला है वीवो V25 Pro में आपको 6.6 इंच की Full HD AMOLED डिस्पले, 120 Hz रिफ्रेश रेट, 50 MP का ट्रिपल रियर कैमरा और 32 MP का सेलफी कैमरा यह फीचर मौजूद है इस फोन से आप यह सब एक्सपेक्ट कर सकते हैं परफॉर्मेंस, मल्टी मीडिया और कैमरा इसमें अच्छा देखने को मिलेगा इसका बेस वेरियंट 8 GB RAM और 256 GB स्टोरज आपको 35,000 से 40,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलेगा अब दोस्तों बात करते हैं 50,000 के ऊपर आने वाले फ्लैक्शप स्मार्टफोन्स की IQ 9T और OnePlus 10T जिसकी चर्चा काफी टाइम से हो रही थी यह दोनों फोन हमें August के 1st week में देखने को मिलेगा IQ 9T आपको 2 अगस्त को देखने मिलेगा IQ 9T Snapdragon 8 Plus Gen 1 चिप सेट के साथ आने वाला है साथ में 4700 mAh बैटरी और 120 Watt का Fast Charging Sport भी देखने को मिलेगा इसके अलावा फोन में 6.7 इंच की Full HD एमोलेट डिस्पले 120 हस का Refresh Rate, 50 Megapixel का Triple Rear Sensor भी मौजूद है अब दोस्तों बात करते हैं OnePlus 10T के बारे में OnePlus 10T आपको 3 अगस्त को देखने मिलेगा OnePlus 10T स्मार्टफोन 4800 में बैटरी बैकप और 150 Watt Fast Charging के सपोर्ट के साथ आएगा और इसमें Qualcomm का latest flagship chipset Snapdragon 8 Plus Gen 1 chipset मौजूद होगा इसके अलावा फोन में 6.7 इंच की एमोलेट डिस्पले 120 हस का Refresh Rate, 50 Megapixel का Triple Rear Camera और 32 Megapixel का Selfie Camera भी मौजूद है दोनों phones IQ 9T और OnePlus 10T की expected price 50,000 से उपर होगी दोस्तों 10 अगस्त को Samsung का Samsung Galaxy Unpacked event आने वाला है जिसमें हमें Galaxy Z Fold 4 और Galaxy Z Flip 4 यह foldable smartphones देखने को मिल सकते है दोस्तों Motorola की तरफ से हमें Motorola Edge 30 Ultra भी August end में देखने को मिल सकता है और यह 200 Megapixel कैमरे के साथ आने वाला है इसमें भी दोस्तों flagship वाला प्रोसेसर Snapdragon 8 Plus Gen 1 देखने को मिलेगा दोस्तों Motorola की तरफ से एक और phone देखने को मिलेगा Motor Rezor 3 जो 2 अगस्त 2022 को चीन में लॉंच होने वाला है Motorola Rezor 3 में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 प्रोसेसर लगा हो सकता है इसमें AMOLED डिस्प्ले दे सकती है इसके साथ ही phone में 120 Hz का refresh rate भी दिया जा सकता है phone की main screen से full HD resolution मिल सकता है phone में 12 GB की RAM और 512 GB की internal storage देखने को मिल सकता है इसमें 50 MP का main back camera और 32 MP का selfie camera दे सकते है दोस्तों हमें दूसरे brand की तरफ से भी phone देखने को मिल सकते है दोस्तों comment में जरूर बताएं कि आप किस phone का wait कर रहे है दोस्तों अगर video आपको अच्छी लगी तो video को like और channel पर new है तो channel को subscribe करना ना भूले मिलते हैं new video में